बांग्लादेश और पाकिस्तान का संबंध हमेशा से ही एक संवेदनशील विषय रहा है। Sheikh Hasina की पार्टी आवामी लीग के दौर में दोनों देशों के संबंध खासतौर पर युद्ध अपराध के मुकदमों के मामले में और खराब हुए। लेकिन Sheikh Hasina की सरकार गिरने के बाद होने वाले बहुत से बदलावों की तरह दोनों देशों के संबंधों में आ रहे बदलाव के बारे में भी चर्चा हो रही है। हाल ही में बांग्लादेश में एक संगठन ने 11 सितंबर को पाकिस्तान के संस्थापक मोहम्मद अली जिन्ना की बरसी भी मनाई। तो क्या पाकिस्तान के बारे में बांग्लादेश की कूटनीति में भी कोई बदलाव आएगा? पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने बांग्लादेश के प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस के साथ होने वाली बातचीत में दो तरफा संबंधों को और बेहतर बनाने में दिलचस्पी दिखाई। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता मुमताज़ जोहरा बलोच ने बीबीसी बांग्ला को बताया कि पाकिस्तान ने हमेशा बांग्लादेश के बारे में सकारात्मक रवैये को प्राथमिकता दी है। उन्होंने ये भी कहा कि कभी-कभी समस्याएं भी आई हैं, लेकिन जब उन समस्याओं का हल निकालने और संबंधों को बेहतर बनाने की इच्छा हो तो हम आपसी हित में आगे बढ़ने के सभी लक्ष्य हासिल कर सकते हैं। बांग्लादेश के मशहूर लेखक फ़हाम अब्दुल सलाम की राय है कि पिछले पंद्रह सालों में बांग्लादेश की सरकार ने पाकिस्तान के संबंध को भारत की नज़रों से देखा और दोनों देशों के बीच संबंध सन 1971 के इतिहास के आसपास ही घूमता रहा है। लेकिन अब जबकि दोनों देश करीब आते दिख रहे हैं तो सवाल ये उठ रहा है कि संबंधों में सुधार का फ़ायदा क्या होगा। पाकिस्तान ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी की वेबसाइट के अनुसार पाकिस्तानियों ने बांग्लादेश में चमड़े, टेक्सटाइल और गारमेंट्स के क्षेत्र में अरबों डॉलर का पूंजी निवेश कर रखा है। बांग्लादेश पाकिस्तान से कपास, कपड़ा, केमिकल्स, खनिज, बिजली का सामान और मशीनरी आदि आयात करता है, जबकि पाकिस्तान बांग्लादेश से पटसन और उससे बना सामान, हाइड्रोजन पेरोक्साइड, कृत्रिम फाइबर, टेक्सटाइल और मेडिकल सामान आयात करता है। पाकिस्तान के सरकारी आंकड़े के अनुसार सन 2023 में बांग्लादेश ने पाकिस्तान को 60 करोड़ 33 लाख डॉलर से ज़्यादा का सामान निर्यात किया, जबकि पाकिस्तान से बांग्लादेश को पैंसठ करोड़ 50 लाख डॉलर का सामान निर्यात किया गया। सन 2019 में बांग्लादेश ने पाकिस्तान से 8 करोड़ 30 लाख डॉलर से अधिक का सामान आयात किया। इससे ये भी पता चलता है कि बांग्लादेश पाकिस्तान से आयात पर बहुत ज़्यादा निर्भर करता है। फ़हाम अब्दुल सलाम का मानना है कि पाकिस्तान में बांग्लादेश के कारोबार के लिए मौके हैं। उन्होंने बांग्लादेश के ब्रांड येलो का उदाहरण दिया, जिसके कुछ आउटलेट्स पाकिस्तान में मौजूद हैं।
उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में 20 लाख से अधिक बांग्लादेशी रहते हैं और हमें उस मार्केट को भी इस्तेमाल करना चाहिए। बांग्लादेश के मशहूर लेखक फहाम अब्दुल सलाम की राय है कि अगर दोनों देशों के संबंध सामान्य हो जाएं तो व्यापार के लिए नए अवसर खुलेंगे। बांग्लादेश की कार्यवाहक सरकार के वित्त और व्यापार मंत्रालय के सलाहकार ने भी हाल ही में व्यापारिक संबंधों को मजबूत बनाने के बारे में बात की है। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता मुमताज़ ज़ोहरा बलोच ने भी कहा है कि पाकिस्तान व्यापारिक पहलू को महत्व दे रहा है। उन्होंने कहा कि व्यापार, कृषि, साइंस और टेक्नोलॉजी के क्षेत्रों में दोनों देशों की जनता के बीच संबंध पहले ही स्थापित हो चुके हैं। उनकी ये राय भी है कि सार्क और ओआईसी जैसे अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के सदस्य के तौर पर भी दोनों देश मिलकर महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। इसके अलावा विशेषज्ञों ने बीबीसी से बात करते हुए इस बात पर भी जोर दिया कि दोनों देशों की जनता को नज़दीक लाने की ज़रूरत है। मुमताज़ ज़ोहरा बलोच के अनुसार दोनों देशों की जनता, विशेषकर नौजवान पीढ़ी के बीच दोस्ती है, जिसकी बुनियाद पर आपसी संबंधों को आगे बढ़ाने में मदद मिल सकती है। पाकिस्तान ने बांग्लादेश के नागरिकों के लिए वीज़ा फीस खत्म कर दी है, जिससे सीधी उड़ान शुरू करने में दिलचस्पी का पता चलता है। पाकिस्तानी छात्र बांग्लादेश के शैक्षणिक संस्थानों में शिक्षा के लिए जाते हैं और इसी तरह पाकिस्तान में ऐसी जगह हैं जिनको देखने में बांग्लादेशी नागरिक दिलचस्पी रखते हैं। लेकिन चूंकि बांग्लादेश तीन तरफ से भारत से घिरा हुआ है, इसीलिए बांग्लादेशी लोग अक्सर कम खर्च की यात्रा या इलाज के लिए भारत जाते हैं। जानकार कहते हैं कि ऐसा कोई भी बांग्लादेशी नागरिक जो ये समझता है कि पाकिस्तान जाने के बाद भारत जाना मुश्किल हो जाएगा, तो वो पाकिस्तान नहीं जाएगा। एशिया के इस हिस्से में पाकिस्तान और चीन के साथ भारत के संबंध तनावपूर्ण हैं। हालांकि बांग्लादेश के चीन के साथ संबंध अच्छे हैं, लेकिन आवामी लीग की सरकार के दौरान भारत को बांग्लादेश के पाकिस्तान के संबंधों के बारे में चिंतित नहीं होना पड़ा। इन सब के बावजूद बांग्लादेश इस सारी स्थिति में भारत को पूरी तरह नज़रअंदाज भी नहीं कर सकता।